दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की latest update के बारे में। इस चैनल के माध्यम से जो भी जानकारी आपको दी जाती है वह पूर्णतः सही और सटीक होती है। आपको मालूम होना चाहिए, कल मेरे द्वारा पीटी नोटिफिकेशन को लेकर एक वीडियो बनाया गया था। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कब होगी इसके संबंध में आपको मालूम था, लेकिन आपको इस बात की जानकारी नहीं थी कि पीटी का नोटिफिकेशन कब आएगा। कल जब मेरे द्वारा वीडियो बनाया गया और बताया गया कि इसी सप्ताह नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, उसके बाद वीडियो में कहा गया कि जानकारी कलेक्ट करने के बाद आप तक पहुंचाऊंगा। मैं आपको बता दूं, जो भी जानकारी मैं कलेक्ट करता हूं, जो भी आप तक पहुंचाता हूं, पूर्णतः सही और सटीक होता है। कल का वीडियो उठाकर देख लीजिए, इसी सप्ताह का जिक्र किया गया है। और इस चैनल ने सबसे पहले आपको जानकारी दी थी कि पीटी का नोटिफिकेशन जून के अंतिम सप्ताह में जारी किया जाएगा और कल भी मेरे द्वारा बताया गया था कि इस सप्ताह नोटिफिकेशन आएगा, यानी कि जो बताया गया वह पूर्णतः सही और सटीक हुआ। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि पीटी के नोटिफिकेशन के संबंध में पूरी जानकारी देख रहे होंगे। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ के द्वारा यह नोटिफिकेशन जारी किया गया। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा करने की प्रारंभिक तिथि अट्ठाईस छः दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई है। ऑनलाइन आवेदन शुल्क जमा आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई है। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की तिथि तीन आठ दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई है। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपने कभी भी कभी भी कोई भी परीक्षा में प्रतिभाग किया है तो आपके लिए बेनिफिट है। अगर आपने पिछले पीटी में भाग लिया है तो भी आपके लिए बेनिफिट है। रजिस्ट्रेशन के माध्यम से आपका पूरा ब्यौरा निकल जाएगा। आपको बता दें, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं बताया गया है। इसमें क्या बताया गया है मैं आपको बता दूं। इसमें लिखा हुआ है कि ऑनलाइन आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के लिए आवश्यक सूचना। इस विज्ञापन के अंतर्गत आवेदन करने हेतु ऑनलाइन आवेदन पद्धति ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम लागू है। अन्य किसी माध्यम से प्रेषित आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर जाकर, आयोग की वेबसाइट क्या है, U P triple S C dot G O V dot in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन, फोटो तथा हस्ताक्षर अपलोड, फॉर्म के शेष विवरण का भरा जाना, फीस का भुगतान एवं समायोजन तथा एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट, साथ साथ फॉर्म का प्रिंट आउट लेना अनिवार्य है। जब तक आप फॉर्म का प्रिंट आउट नहीं लेंगे तब तक कैसे पता चलेगा कि आपने सही रूप से सही तरीके से पीटी का फॉर्म अप्लाई कर दिया है। आपको बता दें कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। लिखा हुआ है, कि अभ्यर्थी का जो फोटो होगा, देखिए अभ्यर्थी अपना तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़ा व चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबा रंगीन फोटो ग्राफ जेपीईजी जेपीजी प्रारूप में स्कैन कर अपलोड करें, जिसकी फाइल का आकार अधिकतम 50 के बी होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगा तो फोटो अपलोड नहीं होगा, दिक्कत होगी आपको। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दिया गया है कि स्कैन कर अपलोड किए जाने हेतु अभ्यर्थी का हस्ताक्षर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबा तथा डेढ़ सेंटीमीटर चौड़ा हिंदी अंग्रेजी दोनों अंग्रेजी में होना चाहिए। हिंदी या अंग्रेजी, हिंदी आब्लिक अंग्रेजी लिखा हुआ तो दोनों में से एक होगा तभी चलेगा। और यहाँ पर बताया गया है, यह भी स्पष्ट किया जाता है कि अंग्रेजी भाषा के कैपिटल लेटर में हस्ताक्षर अमान्य होंगे, यानी कुछ लोग कैपिटल लेटर में लिख देते हैं, वह हस्ताक्षर अमान्य होंगे। आपको मिक्स कंटेंट पेश करना पड़ेगा। अभ्यर्थी अपने हस्ताक्षर के नीचे स्वयं की हस्तलिपि में हिंदी में अपना नाम लिखेंगे। बात को ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो दिक्कत होगी। अभ्यर्थी अपने हस्ताक्षर के नीचे स्वयं की हस्तलिपि में हिंदी में अपना नाम लिखेंगे। अब जो सिग्नेचर आप करेंगे उसके नीचे आपको हिंदी में अपना नाम भी लिखना आवश्यक होगा। आपको बता दें, एक और महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है जिसके संबंध में आपको जानकारी होना आवश्यक है। यहीं पर है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप मेरे साथ बने रहें। देखिए फीस कितना लगेगा, अनारक्षित सामान्य वर्ग आवेदन शुल्क एक सौ साठ रुपये, ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क पच्चीस रुपये, कुल मिलाकर एक सौ पचासी रुपये लगेगा। अन्य पिछड़ा वर्ग का भी एक सौ पचासी रुपये लगेगा। अनुसूचित जाति का पंचानवे, अनुसूचित जनजाति का पंचानवे और विकलांग जन हेतु के लिए पच्चीस रुपये निर्धारित किया गया है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दी गई, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित भूतपूर्व सैनिकों एवं महिला अभ्यर्थियों द्वारा क्रमांक एक से चार तक उल्लिखित उनकी मूल श्रेणी के अनुसार शुल्क दिए होगा। तो यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। शैक्षिक अर्हता के बारे में बताया गया है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 हाई स्कूल या समकक्ष अथवा उससे उच्च शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, अथवा ऐसे सभी अभ्यर्थी जिनके द्वारा आवेदन पर सबमिट करने की अंतिम तिथि से पूर्व हाई स्कूल समकक्ष अथवा उससे उच्च शैक्षिक अर्हता आधारित कर ली गई है, वे प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 हेतु आवेदन कर सकते हैं। यानी कि कक्षा 10 से लेकर आगे जितना भी हायर क्वालिफिकेशन है, आप जितने भी लोग हैं, अगर आपके पास इंटर है, बीए है, बीएससी है, बीटेक है, कुछ भी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा के संबंध में जानकारी दी गई है। देखिए आयु सीमा बताया गया है कि 18 वर्ष से 21 वर्ष, कुछ ऐसी भर्तियां होती हैं जिसमें 18 से 21 साल आयु योग्यता मांगी जाती है।
उत्तर प्रदेश सेवा भर्ती आयु सीमा दसवां संशोधन नियमावली 2012 के अनुसार 40 वर्ष होनी चाहिए। इस प्रकार ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने 1 जुलाई 2022 को न्यूनतम आयु 18 वर्ष पूर्ण कर ली है तथा 40 वर्ष से अधिक आयु प्राप्त न की हो, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 में पात्र होंगे, अर्थात उनका जन्म 1 जुलाई दो हज़ार उन्नीस सौ बयासी से पूर्व तथा 1 जुलाई 2004 के बाद ना हुआ हो। अगर आपका ऐसा है तो आप इस परीक्षा के लिए एलिजिबल हैं। मैं आपको जो जानकारी दे रहा हूँ बहुत ही ऑथेंटिक दे रहा हूँ, इसे आप ध्यान से सुनिएगा, समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। आरक्षित वर्ग को पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। आरक्षित वर्ग के संबंध में यहाँ पर देखिए बताया गया है कि पाँच वर्ष की छूट अनुमान्य होगी। भूतपूर्व सैनिकों के लिए अधिकतम आयु सीमा में छूट तीन वर्ष और वर्ष की छूट एक जुलाई 2022 को इस शर्त के साथ अनुमान्य होगी। उनका संपूर्ण सेवा अवधि को उनकी वास्तविक आयु में, आयु से घटाकर परिणाम स्वरूप शेष आयु निर्धारित आयु से तीन वर्ष से अधिक ना हो। तो पूरी जानकारी दी। आरक्षण के संबंध में यहाँ पर बताया गया है कि आयोग द्वारा मुख्य परीक्षा हेतु प्रकाशित किए गए विज्ञापनों में उत्तर प्रदेश सरकार के अधवधिक विद्यमान अधिनियम, शासनादेश एवं सेवा नियमावलियों के अनुसार लंबवत अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, अन्य पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग तथा क्षैतिज आरक्षण, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित भूतपूर्व सैनिक, दिव्यांगजनों, उत्कृष्ट खिलाड़ियों तथा महिला अनुमान्य होंगे। परीक्षा पाठ्यक्रम के संबंध में जानकारी दिया गया है। आयोग द्वारा प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 की लिखित परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम विज्ञापन के पृष्ठ एक में उपलब्ध है। लिखित परीक्षा के संबंध में जानकारी दिया गया है। इसमें बताया गया है यदि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 हेतु प्राप्त आवेदन पत्रों की संख्या अधिक होती है और आयोग के लिए समस्त अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा एक ही शिफ्ट में या एक दिन में आयोजित किया जाना सुविधाजनक होता है तो लिखित परीक्षा एक से अधिक शिफ्टों दिनों में आयोजित की जा सकती है। यदि परीक्षा एक से अधिक शिफ्ट या दिनों में आयोजित की जाएगी तो अभ्यर्थियों को नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा, यानी कि एक या एक से अधिक, एक यहाँ पर देखिए लिखा है, एक से अधिक शिफ्ट में अगर परीक्षा कंडक्ट कराया जाएगा तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अपनाई जाएगी। और मैं आपको बताना चाहता हूँ अब की बार जो है आवेदनों की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। 25 से 30 लाख आवेदन अब की बार हो सकते हैं। और जो अब की बार परसेंटाइल था जो आपने देखा होगा स्कोर, उससे कम स्कोर रहने वाला है। अब की बार पेपर थोड़ा पिछले से हार्ड आने की संभावना है। परीक्षा कार्यक्रम के संबंध में जानकारी दिया गया है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 की लिखित परीक्षा का कार्यक्रम यथा समय वेबसाइट के माध्यम से परीक्षा से सूचित किया जाएगा। तो परीक्षा के साथ सूचित क्या किया जाएगा, 18 सितंबर को परीक्षा प्रस्तावित है। अगर परीक्षा स्थगित की जाती है किसी भी कारणवश, देखिए कारण कुछ भी हो सकता है, भविष्य में परीक्षाएं स्थगित हो जाती हैं, अगर ऐसा होता है तो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के संबंध में अलग से आपको जानकारी दी जाएगी। स्कोर कार्ड बताया गया है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्थियों का स्कोर कार्ड परीक्षा परिणाम आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने की तिथि से एक वर्ष मान्य होगा। अब कौन कौन सी भर्तियाँ आएंगी इस पर भी मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, इसलिए आप हमारे साथ बने रहें।
आपको सब जानकारी देने का प्रयास कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए सिलेबस के संबंध में बताया गया है कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीटी का शासन द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम। तो अब पाठ्यक्रम आपके समकक्ष है। जो पहले पाठ्यक्रम था वही पाठ्यक्रम में कोई बदलाव नहीं किया गया है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बटा चार की माइनस मार्किंग की जाएगी, जिसके संबंध में यहाँ पर बताया गया है। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दे दूँ, अन्य एन सी आर टी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसलिए मैं कह रहा हूँ लूसेंट और एन सी आर टी से तैयारी करिए, जिससे आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर हो सके। एक और महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दूँ, कौन-कौन सी भर्तियाँ आएंगी। तो कुछ भर्तियों के संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले बताया गया था। बीडीओ भर्ती, जूनियर असिस्टेंट भर्ती, बाल विकास पुष्टाहार भर्ती, एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट की भर्ती इत्यादि भर्ती आपको पीटी 2022 के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। तो हो सकता है देखिए P agriculture technical assistant, junior assistant और बाल विकास पुष्टाहार का प्रस्ताव शासन को भेजा गया, अभी तक मुहर नहीं लगा है। तो संभावनाएं ज़्यादा बन रही हैं कि 2022 के अंतर्गत विज्ञापन जारी किया जाएगा, यानी कि पीटी 2022 जो होगा परिणाम आने के बाद विज्ञापन आएगा। तो गारंटेड है आपकी सात से आठ भर्तियां देखने को आपको मिल सकती हैं, इसलिए जमकर तैयारी करो। आगे कोई अपडेट होगी चैनल के माध्यम से दी जाएगी। जय हिंद, जय भारत, दोस्तों नमस्कार।